हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, आज हम शुरू करते हैं rajcomics में Haddiyon Ka Singhasan। Haddiyon Ka Singhasan। वो गुस्ताख नहीं जानते कि हड्डियों के सिंहासन पर सिर्फ और सिर्फ हड्डियों के राजा राक्षस राज का हक है। हा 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 हा। हमारे लिए क्या आदेश है महाबली? इन दुष्टों को श्रीमणि नदी पार नहीं करने देना है। सेनापति व्योम, तुम अपनी बड़ी से बड़ी सेना लेकर जाओ, इनमें से किसी एक को भी जिंदा नहीं देखना चाहते हम। जो आज्ञा महाबली, हम इसी समय प्रस्थान करेंगे। और फिर देखते ही देखते आकाश नाग मार्ग से कूच करो। उधर श्रीमणि नदी के किनारे, सावधान साथियों, श्रीमणि नदी पार करते ही खतरा बढ़ जाएगा। हो सकता है हड्डियों के बादशाह राक्षस राज हम पर आक्रमण करने की चेष्टा करें। अगर ऐसा हुआ तो हमें ईंट का जवाब पत्थर से देना होगा। राक्षस राज कभी नहीं चाहेगा कि उसके सिंहासन पर किसी और का अधिकार हो जाए, और हमारे महामहिम ये कभी पसंद नहीं करेंगे कि हड्डियों का सिंहासन लिए बिना हम खाली हाथ वापस अपने किले में पहुंच जाएं। इसलिए प्रत्येक खतरे से सजग रहते हुए आगे बढ़ो और नदी को पार कर लो। आगे बढ़ो, हड्डियों के सिंहासन को किसी भी सूरत में प्राप्त करना है। हो हो हो। तभी अचानक, ओ खतरा! अगले ही पल सेनापति मांडव चीख उठा, ठहरो, खतरा! क्या हुआ सेनापति जी, कैसा खतरा? वह देखो मूर्खों। उफ, ओ कंकालों की सेना, राक्षस राज के कंकालों की सेना। यह समय इन सब बातों का नहीं है मूर्खों, वह राक्षस राज की सेना है। लगता है राक्षस राज को पता चल चुका है कि हम सिंहासन पर अधिकार जमाने के उद्देश्य से वहां पहुंच रहे हैं। मुकाबले के लिए तैयार हो जाओ और आग्नेय अस्त्रों का प्रयोग करो। मेरा ज्वालामुखी अस्त्र तुम्हें ऐसा करने का अवसर ही नहीं देगा, दुष्ट राक्षसों के दुष्ट सेनापति मांडव। और अगले ही पल सेनापति व्योम के ज्वालामुखी अस्त्र से महाशक्तिशाली किरणें सी फूट निकली। कड़कड़ाक! किरणें नदी के जल को बीनती हुई तल तक जा पहुंची और मानो नदी में ज्वार भाटा सा उठ खड़ा हुआ। आ, बचाओ! उफ, ये क्या? अगले ही पल नदी का जल सागर के समान उफनता हुआ तपते ज्वालामुखी के लावे के समान खौलता हुआ राक्षसों की सेना को जलाने लगा। म-, मैं कहता हूँ ठहरो, रुक जाओ, ये, ये माया जाल है, रुक जाओ मूर्खों, पक्षी बल का प्रयोग करो, मैं कहता हूँ पक्षी बल का प्रयोग करो, बचाओ, आ, प-, भागो। और भागते हुए राक्षसों को मानो अंधेरे में जुगनू सा चमकाओ। मनी मन कोई मंत्र बुदबुदाते हुए अचानक वे हवा में उठने लगे, जबकि सेनापति मांडव का रोम रोम क्रोध की अधिकता के कारण सुलग उठा। अगले ही पल दांत भींच कर गुर्रा उठा वह, मैं, मैं इन कमीनों को जिंदा नहीं छोड़ूंगा, भस्म कर डालूंगा इन कुत्तों को। साथियों मुकाबला करो, इनमें से एक भी जीवित नहीं बचना चाहिए।
सेनापति मांडव का आदेश पाते ही राक्षस कंकालों की उस सेना पर टूट पड़े। सेनापति व्योम ने भी आक्रमण का आदेश दिया। देखते ही देखते आकाश में राक्षसों और कंकालों की सेना में भयानक युद्ध छिड़ गया। मार डालो, काट डालो, आ, उफ। इधर सेनापति मांडव, आ, उधर सेनापति व्योम, ई। भीषण मार काट मचाते हुए दोनों आमने सामने आ पहुँचे। आज तू मेरी तलवार की धार के साय से बचकर नहीं निकल सकता, दुष्ट सेनापति व्योम, तेरे शरीर की हड्डी हड्डी चीर डालूँगा मैं। दुष्ट सेनापति मांडव, तुम्हारे महामहिम क्रूरक को शायद तुम पर व तुम्हारी विशाल सेना पर अत्यधिक अभिमान है। यहाँ तक कि वह हड्डियों के सिंहासन को हथियाने की दुस्साहसपूर्ण चेष्टा भी कर कर बैठा, लेकिन वह ये नहीं जानता कि उस पवित्र सिंहासन पर केवल शांति के दूत ही अपना आसन लगा सकते हैं। क्रूरक जैसे जालिमों की तो उस सिंहासन की ओर उठने से पूर्व ही निगाहें फोड़ दी जाती हैं। आज जब तुम यहाँ से जाओगे तो ये बात अच्छी तरह से समझ चुके होगे। ताक कहने के साथ ही सेनापति व्योम ने अस्त्र घुमा दिया था, लेकिन शीघ्र ही सेनापति मांडव संभल गया। दूसरे ही पल उसकी भारी तलवार की नोक से तेज रोशनी से निकलकर सेनापति व्योम की ओर लपकी। मैं तुझे जलाकर खाक कर डालूँगा सेनापति व्योम। तेरी क्रोधाग्नि ही तुझे भस्म कर डालेगी मूर्ख मांडव। सेनापति व्योम के अस्त्र से भी एक किरण निकल चुकी थी। दोनों के अस्त्रों से निकली मृत्यु बे किरणें बेहद तेज़ी के साथ एक दूसरे से टकराईं और एक ज़बरदस्त विस्फोट हुआ। सेनापति व्योम द्वारा छोड़ी मृत्यु किरण किरण ने सेनापति मांडव की किरण को निष्क्रिय किया और फिर सेनापति मांडव को अज्ञात दिशा की ओर ले उड़ी, जबकि इधर सेनापति की अनुपस्थिति में मांडव की सेना में खलबली सी मच गई। सेनापति जी घबराकर यहाँ से चले गए हैं। एक ही रास्ता है, जान बचानी है। अब क्या होगा? कंकालों की सेना मरते दम तक हमारा पीछा नहीं छोड़ेगी। एक ही रास्ता है, जान बचानी है तो भागो। लेकिन कंकालों की सेना ने उन्हें भागने का कोई अवसर नहीं दिया। आ, उ, हाय मारा! बचे कुचे राक्षसों ने भागने की अंतिम कोशिश की, अवश्य की, परंतु आई कच खचाक थाक। जबकि उधर सेनापति मांडव हवा में कलाबाजियाँ खाता हुआ जंगल में स्थित एक वीरान किले के एक कक्ष में आकर गिरा। था और उसकी सूरत देखते ही वहाँ बैठा शख्स बुरी तरह से चौंक उठा। अरे, ये तो सेनापति मांडव है, लेकिन ओ समझा, सेनापति जी की ये हालत। अगले ही पल वह गरज उठा, इसे उठाकर तुरंत उपचार के लिए ले जाओ, जल्दी करो। जी, जो आज्ञा। उस राक्षस सेवक के वहाँ से जाते ही क्रूरक दांत भींचकर गुर्रा उठा। तुमने महाशक्तिशाली क्रूरक के सेनापति मांडव का यह हर्ष बनाकर बहुत बुरा किया राक्षस आज मैं तुम्हारी ईंट से ईंट बजा दूँगा, तबाह कर दूँगा तुम्हें व तुम्हारे संपूर्ण राज्य को, आग लगा दूँगा उसमें और तुमसे वह महाशक्तिशाली सिंहासन हासिल करके रहूँगा। उस सिंहासन पर अब मेरा ही अधिकार होगा। हा हा हा। कान खोल कर सुन लो राक्षस आज, वह सिंहासन मेरा होगा। अब तुम्हारी टक्कर सीधे मुझसे होगी। या हा हा हा।
तभी एक नवयुवक ने वहाँ प्रवेश किया। ठहरिए पिताश्री, ये आप क्या करते हैं? ये आप क्या करने जा रहे हैं? शांति के पुजारी राक्षस राज से हड्डियों का सिंहासन छीन लेना चाहते हैं आप? यह अनाचार होगा पिताश्री, आप अपनी इस इच्छा का त्याग। खामोश रहो वीरबली, तुम हमारे पुत्र हो, इसका मतलब यह हरगिज नहीं कि हम तुम्हें राजकार्य के प्रत्येक मामले में हस्तक्षेप करने दें। हम एक बार जो ठान लेते हैं उसे पूरा करके ही दम लेते हैं। और तभी गेरुए वस्त्र धारण किए एक पुण्य आत्मा ने भीतर प्रवेश किया। ठहरो क्रूरक, इतने व्यग्र मत बनो। तुम नहीं जानते कि तुम क्या कह रहे हो, इसका परिणाम क्या होगा। क, कौन? ओ, तो ये आप हैं धर्मगुरु। आश्चर्य होता है मुझे ये सोचकर कि आप ऐसा कह रहे हैं। आप नहीं जानते धर्मगुरु, इस समय मेरे सीने में आग सुलग रही है और ये आग उस कमीने प्रताप सिंह को भस्म करके ही बुझेगी। धर्मगुरु को देखते ही वीरबली ने आगे बढ़कर उनके चरण स्पर्श किए। वीरबली को आशीष देने के साथ ही वे बोले, कहीं ऐसा ना हो कि यह आग तुम ही जला डाले। क्या मतलब? जरा ठंडे दिमाग से काम लो क्रूरक, और राक्षस राज प्रताप सिंह से युद्ध की बात दिमाग से निकाल दो, क्योंकि इसमें तुम्हारा अहित ही है। तुम भूल रहे हो कि तुम्हारी शिक्षा समाप्त करते समय मैंने तुम्हें मैंने तुमसे ये प्रण लिया था कि तुम अपनी समस्त शक्तियों का उपयोग सिर्फ और सिर्फ भलाई के कार्यों में करोगे। यही प्रण तुम्हारे सहपाठी रह चुके प्रताप सिंह ने भी लिया था। वह तो आज तक भी उस प्रण पर कायम है, किंतु बड़े दुख की बात है कि तुम उस वचन से मुकर गए हो। यही नहीं, प्रताप सिंह यानी राक्षस राज के दुश्मन दुश्मन भी बन गए हो। क्यों ये उचित है? क्या ये उचित है क्रूरक? जवाब दो। हम्म, आपको जवाब चाहिए धर्मगुरु। आपने महाशक्तिशाली Haddiyon Ka Singhasan कंकाल राज को सौंप दिया, उसे जो लालच, उसे जो मानव योनि में आता है, किंतु मुझे नहीं। क्या यह कार्य उचित था? अगर आज वह सिंहासन मेरे पास होता तो उसकी मदद से मैं तीनों लोगों पर अपनी विजय पताका फहरा चुका होता, लेकिन नहीं, आप ऐसा चाहते ही कहाँ हैं। तुम फिर क्रोधित हो रहे हो मेरे बच्चे, और यह भूल रहे हो कि अपने सबसे योग्य शिष्यों यानी तुम्हारे और प्रताप सिंह के बीच एक प्रतिस्पर्धा का आयोजन मैंने इसलिए ही किया था। तुम दोनों में जो विजयी होगा उस महाशक्तिमान ये Haddiyon Ka Singhasan पुरस्कार स्वरूप उसे मिलेगा और आने वाले दिनों में वही राक्षसों का राजा होगा। जो आज्ञा गुरुदेव, जो आज्ञा गुरुदेव। Haddiyon Ka Singhasan पाने के लिए मैं खून की नदियां भी बहा सकता हूँ। आज तुझे मेरे हाथों मृत्यु पाने से कोई नहीं बचा सकेगा, तुच्छ प्राणी। टक्कर भीषण हो सकती है, लेकिन अगर मैं हार गया तो न केवल परिणाम मेरी मृत्यु ही होगा, बल्कि राक्षसों का राज एक दुष्ट प्राणी होगा। Haddiyon Ka Singhasan मुझे प्राप्त करना ही होगा। अगले ही पल दोनों अपने अपने अस्त्र संभाले एक दूसरे को पराजित करने के प्रयास में जुट गए। खनाक! क्रूरक ने बड़ी फुर्ती के साथ अपनी कटीली तलवार का वार प्रताप सिंह प्रताप सिंह कर, पर किया, किंतु प्रताप सिंह पहले से ही तैयार था, अतः उसने झुकाई देकर वार बचा लिया। साय!
और इसी के साथ प्रताप सिंह ने अपनी गदा के कई शक्तिशाली प्रहार क्रूरक पर किए। तुम धड़ा! क्रूरक ने बचने की चेष्टा की, परंतु प्रताप सिंह की फुर्ती के आगे वह कुछ न कर सका। कुछ देर के लिए ये खतरनाक खेल देख रहे दर्शकों की साँसें रुक गई, लेकिन शीघ्र ही बाजी पलट गई और अगले ही पल, अब देखता हूँ इस भयानक सर्पदंश से तू कैसे बचता है। साय! ओ सर्पशक्ति! प्रताप सिंह ने सर्पशक्ति को गदा पर रोका और एक तीव्र झटका दिया। परिणाम स्वरूप क्रूरक की उस सर्पशक्ति के दो टुकड़े हो गए। उफ, खचाक! झटका इतना तीव्र था कि क्रूरक स्वयं भी प्रताप सिंह से अटक रहा। उह! अगले ही पल प्रताप सिंह ने क्रूरक को अपने एक हाथ पर हवा में उठा लिया और फिर वहाँ मौजूद प्रत्येक व्यक्ति प्रताप सिंह की अद्भुत शक्ति को देखकर हतप्रभ हो उठा। और इस प्रकार उस महायुद्ध का अंत हुआ, क्योंकि जमीन पर गिरने के बाद क्रूरक में इतनी शक्ति शेष नहीं बची थी कि वह प्रताप सिंह के मुकाबले में खड़ा रह पाता। और धर्मगुरु ने प्रताप सिंह को विजयी घोषित करते हुए Haddiyon Ka Singhasan उसे सौंप दिया। प्रताप सिंह, मेरे शिष्य, आज से तुम स्वयं को इस सिंहासन का मालिक समझो। आज से हमने इस पद से त्यागपत्र दिया और राक्षसों के राजा का पद तुम्हें सौंपा। हमें विश्वास है कि हमने तुम्हें यह असीमित शक्तियों वाला सात सिंहासन सौंप कर कोई भूल नहीं की। साथ ही हम तुमसे ये उम्मीद करते हैं कि इस सिंहासन पर बैठने के पश्चात जनता के दुख दर्द को तुम अपना ही समझोगे। जो आज्ञा गुरुजी। अब अगर तुम इस प्रतिस्पर्धा में हार गए तो इसमें किसी का क्या दोष? वायदे के अनुसार हमें यह सिंहासन प्रताप सिंह को ही सौंपना पड़ा। बस धर्मगुरु बस, मेरे दुश्मन के बारे में अब आगे ऐसा कुछ ना कहें कि मेरी क्रोधाग्नि आप, आप ही पर बरस पड़े। ओ, इस समय तुम पर क्रोध हावी है, इसलिए हम तुम्हारी किसी बात का बुरा नहीं मानेंगे शिष्य। हाँ, पर याद रखना कि अगर अब तुम पर कोई विपत्ति आई तो मदद के लिए पुकारने की चेष्टा मत कर बैठना, क्योंकि हम नहीं आएँगे। इतना कहने के साथ ही धर्मगुरु वहाँ से प्रस्थान कर गए, जबकि क्रूर एक भयानक हठास लगा कर क्या उठा। आप क्रूरक को तुम्हारी जरूरत कभी नहीं पड़ेगी धर्मगुरु। यह अच्छा नहीं हुआ पिताश्री, धर्मगुरु का अनादर करना आपको शोभा नहीं देता। क्रूरक का सुपुत्र होकर ऐसी बातें तुम्हें शोभा नहीं देती मेरे बच्चे। धर्मगुरु जैसे व्यक्तियों के आगे क्रूरक कभी सिर नहीं झुकाता, और आज से तुम भी उसका नाम अपनी जुबान से नहीं लोगे। पाप और पुण्य की टक्कर में अंततः जीत पुण्य की ही होती है पिताश्री। आप एक बार फिर खामोश, अब हम इस संबंध में कुछ सुनना नहीं चाहते। तभी महामहिम की जय हो। क्या बात है सेनानायक थुक शुक? महामहिम के लिए सेवक एक खुशखबरी लाया। क्रूरक के लिए अब सबसे बड़ी खुश की खुशी की बात हड्डियों के सिंहासन पर आसन लगाने की होगी। खैर तुम कहो, क्या कहना चाहते हो? महामहिम, राक्षस राज की बेटी राक्षस राज के महल में पहुँच गई है। राक्षस राज की बेटी? क्या बक रहे हो सेनानायक शुक? राक्षस राज की बेटी कहाँ से आ गई? अभी तो अभी उसकी तो अभी शादी भी नहीं हुई। पहले तो मुझे भी अपने कानों पर यकीन नहीं हुआ था महामहिम, लेकिन ये सच है। हमारे गुप्तचरों ने ये खबर दी है। आज जब वे जंगल में राक्षस प्रदेश की सीमा के निकट गश्त पर थे तो उन्होंने देखा कि आ बचाओ बचाओ बचाओ। फिर इससे पहले कि गोरिल्ला उसे उस एक ही छलांग में दबोच लेता, उफ हे भगवान, दूसरे ही पल कंकाल ने उस भयानक, भयंकर गोरिल्ले की गर्दन को अपने पंजों में दबाकर हवा में उठा लिया। उस कंकाल का शिकंजा इतना मज़बूत था कि गोरिल्ला हवा में ही दम तोड़ गया। कंकाल ने उसकी लाश को एक तरफ़ पटक दिया और उस अद्वितीय सुंदरी की ओर बढ़ा। यह देखते ही सुंदरी की भय से घिक्की बन गई। न, नहीं, कौन हो तुम? आगे मत बढ़ो। डरो नहीं, मुझे अपना मित्र ही समझो। लेकिन तुम कौन हो और तुम्हारा ये रूप? घबराओ नहीं, हम शांति के पुजारी हैं। लेकिन हे सुंदरी, तुम कौन हो और यहाँ इस भयानक जंगल में क्या कर रही हो? मेरा नाम राजकुमारी कंचन लता है। मेरी कहानी बहुत लंबी है मित्र। यूँ समझ लो कि एक बेटी अपने पिता की तलाश में दर दर भटक रही है और भगवान ही जानता है कि वे कभी मुझे मिलेंगे भी या नहीं। कौन है तुम्हारे पिता और वे तुमसे बिछड़ कैसे गए? मेरे पिता प्रताप सिंह चंदन नगर के राजा हैं और आज से दो साल पूर्व उस मनुष्य संध्या को पिताजी शिकार पर गए थे और अपने सेवकों से बिछड़ कर न जाने कहीं खो गए। तब से आज तक मैं उन्हें खोजती फिर रही हूँ ताकि इस सदमे से गूँगी हो गई अपनी माँ को दोबारा जीवन दान दे सकूँ। लेकिन लगता है कि इस जीवन में शायद ही मैं अब माँ व पिताजी का स्नेह पा सकूँगी। तुम्हारे पिताजी का नाम प्रताप सिंह है? हाँ। ओह, कहीं वो तुम्हारे पिताजी ही तो नहीं? कौन? किसकी बात कर रहे हो तुम? मैं राजा प्रताप सिंह की ही बात कर रहा हूँ। इसी जगह आज से दो साल पहले हमें प्रताप सिंह नाम का एक व्यक्ति बेहोश पड़ा मिला था। अपने व्यक्तित्व से वह किसी देश का राजा ही लगता था, लेकिन वह अपनी स्मरण शक्ति खो चुका था। आज भी उसे अपने बारे में कुछ मालूम नहीं और वही आज हमारे राजा भी हैं। लेकिन तुम कैसे कह सकते हो कि वह प्रताप सिंह ही हैं? क्योंकि वह तो अपनी स्मरण शक्ति खो चुके हैं। उनकी दाईं बाजू पर कुंवर प्रताप सिंह गुदा हुआ था। इतना सुनते ही राजकुमारी कंचन लता प्रसन्नता के आवेग में उछल पड़ी। वही हैं, वही हैं मेरे पिताजी। वे कहाँ हैं? कृपया करके मुझे वहाँ ले चलो, मैं उन्हें देखना चाहती हूँ। मैं उन्हें कुछ दिखाऊँगी, शायद उनकी स्मरण शक्ति लौट आए। अवश्य, मैं तुम्हें वहाँ अवश्य ले चलूँगा, आओ मेरे साथ। यह रहस्य उद्घाटन महामहिम के सामने करना होगा। महामहिम को प्रसन्न करने का इससे बढ़िया रास्ता और कोई नहीं हो सकता। हाँ, जल्दी चलो। और इस प्रकार वे दोनों जासूस मुस्तक आ पहुँचे। महामहिम, अगर हम राक्षस राज की बेटी को अगवा कर लें तो हा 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 हा, हम स्वयं जाकर ये नेक कार्य करेंगे। अब प्रताप सिंह हमारे हाथों से नहीं बच सकता। हा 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 हा। उधर राक्षस राज के महल में, उफ, हमें कुछ याद नहीं आ रहा सेनापति, कुछ याद नहीं आ रहा हमें। आह नहीं, ओह हाँ। अगले ही पल कुछ याद करते ही राजकुमारी कंचन लता ने जल्दी से कहा, ये देखिए, मेरी कलाई की ओर देखिए पिताजी, इस पर भी ठीक उसी अंदाज में आपका नाम लिखा हुआ है जैसा कि आपकी कलाई पर। इस पर तो निसंदेह आप ही का नाम लिखा है महाबली, और अंदाज व स्याही भी वही है जैसा कि कभी आपकी कलाई पर हुआ करती थी। उफ, ये सब क्या है? आप याद करने की चेष्टा कीजिए पिताजी। आप शिकार करने के लिए महल से निकले थे, लेकिन फिर नहीं लौटे। माँ आपके इंतज़ार में आज भी आँखें बिछाए बैठी है। याद कीजिए, याद कीजिए पिताजी, याद कीजिए, याद कीजिए, याद कीजिए पिताजी।
आपको याद आ रहा है? और और फिर घोड़े से गिरने के बाद मेरा सिर एक नुकीले पत्थर से टकराया और मैं अपने होश खो बैठा था। ऐसा ही हुआ होगा, क्योंकि जब आप हमें बेहोशी की अवस्था में मिले थे तब आपके माथे से रक्त बह रहा था। और और याद कीजिए पिताजी, आपको याद आ रहा है? हाँ, उसके बाद मुझे कुछ नहीं मालूम कि क्या हुआ। मैं मैं यहाँ कैसे आ गया और और ये सब क्या है? मेरा ये रूप और हम यहाँ कहाँ आ गए मेरी बच्ची? ये ये सब क्या है? आह, आपकी स्मरण शक्ति लौट आई है पिताजी। ईश्वर का लाख लाख शुक्र है। अब मैं अपनी माँ की आंखों में बरसों से खोई खुशी पनपती देख सकूंगी। आह, मैं कितना अभागा हूँ मेरी बच्ची, पर भगवान को यही सब मंजूर था। होनी बहुत बलवान है बेटी। लेकिन तुम कौन हो और मेरा रूप परिवर्तन कैसे हो गया? ये मैं आपको बताता हूँ महाबली, क्योंकि वास्तव में आप हमारे राजा हैं और याददाश्त वापस आ जाने से आप हमें भूल चुके हैं। सुनिए महाबली, आपको बेहोशी की हालत में उठाकर हम लोग अपने धर्मगुरु के पास ले गए और जब आपको होश आया तो तुम अपनी याददाश्त खो चुके हो मानव, और जब तक तुम्हारी याददाश्त लौट नहीं आती तुम यहीं हमारे पास रहोगे और अगर चाहो तो हमसे शिक्षा ग्रहण भी कर सकते हो। उसके बाद आप धर्मगुरु से शिक्षा प्राप्त करने लगे और शीघ्र ही धर्मगुरु के चहेते बन गए, किंतु क्रूरक हमेशा आपका मुख्य प्रतिद्वंदी रहा और आज भी है। शाबाश प्रताप सिंह, तुम निसंदेह महाबली हो, अन्यथा क्रूरक जैसे हमारे शिष्य को राक्षस जाति का भी कोई वीर परास्त नहीं कर पाया। ये सब आपके आशीर्वाद का प्रताप है धर्मगुरु। और फिर Haddiyon Ka Singhasan के अधिकारी भी आप ही बने, जबकि उस हार के बाद क्रूरक तिलमिलाकर अपने कुछ विश्वसनीय सैनिकों के साथ हमारे राज्य की सीमा से बाहर एक पुराने किले में जा छुपा। आपको इस हार का बदला लेना होगा महामहिम, और मैं यानी मांडव इस काम में आपकी मदद करूंगा। फिर वह छिप छिप कर हमारे सैनिकों पर आक्रमण करने लगा। आ, बचाओ! तब धर्मगुरु ने महाबली को एक सुरक्षा चक्र दिया, जिसके कारण वे स्वयं और उनकी सेना कंकाल में परिवर्तित हो गए और अब क्रूरक की किसी मारक शक्ति का असर हम कंकालों पर नहीं होता था। घबराओ नहीं, क्रूरक के सैनिकों की ये कमज़ोर शक्तियां अब हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। बस यही है आपकी बेहोशी के बाद की कहानी, और अब ये आप पर निर्भर करता है कि आप हमारे राजा ही बने रहते हैं या अपनी जनता के पास अपनी बेटी के साथ वापस अपने देश लौट जाना चाहते हैं। अब मैं इन्हें किसी कीमत पर यहाँ नहीं रुकने दूंगी, मैं इन्हें साथ लेकर जाऊंगी। और तभी वहाँ धर्मगुरु ने प्रवेश किया। तुम्हें अपने देश अवश्य जाना चाहिए मेरे शिष्य, वहाँ तुम्हारा कोई इंतज़ार कर रहा है पुत्र। आप धन्य हैं धर्मगुरु, लेकिन जाने से पूर्व तुम्हें अपना ये रूप बदलकर वापस मानव रूप में लौट आना पड़ेगा। अवश्य धर्मगुरु, मैं तैयार हूँ। फिर धर्मगुरु ने अंजलि में थोड़ा सा जल लेकर कुछ मंत्र पढ़े और उस जल को कंकाल राज पर छिड़क दिया अगले ही पल, और अपने पिता को उनके वास्तविक रूप में देखते ही कंचन लता लता के समान उनसे लिपट गई। पिताजी, मेरी बच्ची। अब फिर एक बार Haddiyon Ka Singhasan के उत्तराधिकारी का चुनाव करना होगा। और फिर विदाई के समय, अलविदा मेरे मित्रों, आपका ढेर सारा प्यार व मीठी यादें लेकर हम अपने देश की ओर लौट रहे हैं। आप लोगों को कभी भुला नहीं पाएंगे हम। राक्षस राज जिंदाबाद। आज्ञा दीजिए धर्मगुरु। चिरंजीव रहो पुत्र। धर्मगुरु से आज्ञा प्राप्त करने के पश्चात जाओ, तुम सब हमारी सीमा के बाहर इनके साथ सेनापति व्योम सुरक्षा की ज़िम्मेदारी आप पर है, जो आज्ञा। फिर वे इन दस सैनिकों के काफिले के साथ चंदन नगर की ओर प्रस्थान कर गए। आपको मेरे साथ देखकर माँ कितनी प्रसन्न होगी ना पिताजी? हाँ मेरी बच्ची, काश इस समय मेरे पंख लग जाते और मैं उड़कर तुम्हारी माँ के पास पहुँच जाता। अभी ये सब बातें कर ही रहे थे कि अचानक एक कड़भेदी धमाका हुआ और धाम! उफ, ये क्या? पिताजी! ये सब क्या है पिताजी? उफ, आह, धुआँ! लगता है क्रूरक ने मौका पाकर हमला कर दिया है। वह हम सबका दुश्मन है। हड्डियों के सिंहासन पर नज़र है उसकी। ओह, अब क्या होगा? घबराओ नहीं, हमें उसका मुकाबला करना होगा। सैनिकों, आक्रमण का जवाब देने के लिए तैयार हो जाओ। लेकिन इससे पूर्व भी वे कुछ कर पाते आकाश से जलते सितारों की वर्षा होने लगी। उफ, आह! ये जलते सितारे हम सबकी मौत बन जाएँगे। अचानक एक बड़े सितारे ने ज़मीन की ओर गोता लगाया और पिताजी मुझे बचाइए, आह! हे प्रभु, मेरी बच्ची! यह दृश्य देख सेनापति का खून खौल उठा। अगले ही पल उसने मन ही मन एक मंत्र पढ़ा और देखते ही देखते वह एक विशाल काय पक्षी का रूप धरकर उस सितारे के पीछे उड़ चला। मैं तुझे पहचान गया हूँ क्रूरक, आज तू मेरे हाथों से नहीं बच सकेगा दुष्ट। हा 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 हा। मेरी बच्ची, उफ, कोई बचाओ उसे। तभी भागिए महाबली, आग फैल रही है। आप धर्मगुरु ही आपकी बेटी को बचा सकते हैं। कृपया कर वापस महल की ओर चलिए महाबली। फिर धर्मगुरु के समक्ष पहुंचकर जब एक सैनिक ने पूरी घटना संक्षेप में उनके सामने रखी, ओह, उसकी इतनी हिम्मत, हम उसे नेस्त नाबूद कर देंगे। तुम फिक्र मत करो प्रताप सिंह, तुम्हारी बेटी पर आंच तक ना आने देंगे हम। न जाने इस समय वह उस दुष्ट उसे कहाँ ले गया होगा। वह चाहे धरती, आकाश और पाताल के किसी भी कोने में क्यों न चाह छुपाओ, हम उसे ढूंढ निकालेंगे। आओ हमारे साथ। धर्मगुरु कक्ष में लगी उस सिंह मुखाकृति की ओर बढ़े। धर्मगुरु के मंत्र पढ़ते हुए सिंहाकृति एक ओर को घूम गई वह नीचे जाने के लिए सीढ़ियाँ नजर आने लगी। चले आओ हमारे साथ। दोनों एक विशाल कक्ष में पहुंचे। अब हम ध्यान लगाकर क्रूरक की स्थिति का पता लगाएँगे। वह जहाँ भी होगा उसकी तस्वीर हमारे जहन में कौंधने लगेगी। धर्मगुरु ने ध्यान लगाना आरंभ किया। कुछ ही क्षणों बाद, ओह, आप धर्मगुरु, मुझे कैसे याद किया? क्रूरक, राजा प्रताप सिंह की बेटी को वापस लौटा दो, अन्यथा हम समझेंगे कि तुमने हमारी अवज्ञा की है और जिसका परिणाम तुम्हारी मृत्यु भी हो सकती है। <laughs> अब आपकी धमकियाँ क्रूरक को भयभीत नहीं कर सकती। कंचन लता को अब स्वयं उसके भगवान भी नहीं बचा सकते, क्योंकि जिस अमर शक्ति को पाने के लिए मैं यज्ञ कर रहा हूँ, कंचन लता की ज़रूरत वहाँ बलि के रूप में मुझे पड़ सकती है और मेरा यह यज्ञ शीघ्र ही पूर्ण होने वाला है। नहीं, तुम ऐसा नहीं करोगे, तुम ऐसा नहीं कर सकते दुष्ट। हा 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 हा। ऐसा ज़रूर होगा धर्मगुरु, और फिर दुनिया की कोई ताकत मुझे Haddiyon Ka Singhasan प्राप्त करने से नहीं रोक सकेगी। हा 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 हा।
और फिर, जल्दी करो महाबली, वह दुष्ट कुछ भी अनर्थ कर सकता है। हमें शीघ्र अतिशीघ्र उसके निवास स्थान तक पहुंचना है। तत्पश्चात अभी मैं महल के बाहर ही निकले थे कि अरे, पक्षी के रूप में वह तो सेनापति व्योम है। पृथ्वी पर उतरते ही सेनापति व्योम पुनः कंकाल में परिवर्तित हो गया। धर्मगुरु, राजकुमारी जी की जान खतरे में है और अब उसे आप ही बचा सकते हैं। लेकिन तुम तो राजकुमारी के पीछे गए थे। हाँ, लेकिन लाख चेष्टाओं के पश्चात भी मैं क्रूरक के किले के भीतर नहीं घुस सका। हमें तुरंत वहां पहुंचना होगा। अगले पल तीनों क्रूरक के किले की तरफ उड़ चले, जबकि इधर क्रूरक के किले में आह हा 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 अपने भगवान को याद कर लो राजकुमारी, क्योंकि अब तुम केवल कुछ ही क्षणों की मेहमान हो। तुम्हारे बाद मैं तुम्हारे पिता व धर्मगुरु जैसे अपने सबसे बड़े दुश्मनों का नाश करूंगा। दुष्ट पापी, तेरे पापों का घड़ा फट चुका है, तेरा काल निकट ही है। अपनी जान की खैर चाहता है तो अब भी समय है, धर्मगुरु के पाँव पकड़कर उनसे माफी मांग ले। माफी? हा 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 लड़की, तू अभी क्रूरक के क्रोध को नहीं जानती। अब तुम सबको मृत्यु के मुख में जाने से कोई नहीं रोक सकता। राजकुमारी चीखती चिल्लाती रह गई, पर क्रूरक अपनी यज्ञ आहुतियों में डूब गया। और फिर कुछ देर पश्चात, राजकुमारी को यज्ञ स्थल पर ले आओ। नहीं नहीं, मुझे छोड़ दे कमीने, भगवान तुझे कभी क्षमा नहीं करेंगे। हा हा हा, ले आओ इसे बलिवेदी पर। उस पल जिस पल क्रूरक का हाथ राजकुमारी के प्राण लेने के लिए ऊपर उठा, हा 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 हा, नहीं, अचानक ओ ये क्या? नहीं क्रूरक, ये सब इतना आसान नहीं है जितना कि तुम समझ रहे हो। तुम्हारा ये यज्ञ कभी पूर्ण नहीं होगा। पिताजी, तुमने हमारी अवज्ञा करके जो अपराध किया उसकी सज़ा केवल मृत्यु दंड है, जिसके जिससे अब तुम बच नहीं सकते। प्रताप सिंह, ये कार्य तुम्ही को करना होगा। कमीने, दुष्ट पापी, आज तुझे मृत्यु से कोई नहीं बचा सकता। राजा प्रताप सिंह ने मनी मन कोई मंत्र पढ़ा देखते ही देखते अग्नि किरणों ने क्रूरक को अपने घेरे में ले लिया। तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, किंतु क्रूरक वह अग्नि घेरा बांध बांध न सका। कड़कड़ाक, हा हा हा, अब तुम में से कोई नहीं बच सकता। कहने के साथ ही क्रूरक ने सामने पड़ी खोपड़ी उठाई और उन तीनों की ओर उछाल दी। परिणाम स्वरूप हा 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 हा, ओ, इन खोपड़ियों को अपने निकट मत आने दो। फिर कड़क कड़ाक कड़ाक, तीनों की तलवारों से तलवारों के वारों से खोपड़ियाँ कई टुकड़ों में बटकर हवा में बिखर गईं। और तब राजा प्रताप सिंह के हाथ में एक बेहद नन्ना सा त्रिशूल दृष्टिगोचर हुआ। हमारे इस वार को तुम्हारी शक्तियां परास्त नहीं कर सकती क्रूरक। जय गुरुदेव। कहने के साथ ही प्रताप सिंह ने वह नन्ना सा त्रिशूल क्रूरक की ओर उछाल दिया। मानो चमत्कार हुआ। उस त्रिशूल पर निगाह पड़ते ही क्रूरक भय से कांप उठा। ओह, महाशक्तिमान गुरु मंत्रित त्रिशूलास्त्र। उस त्रिशूल को देखते ही वह भयभीत तो वहां से भागा, लेकिन त्रिशूल ने उसका पीछा नहीं छोड़ा और खचाक आई। तत्पश्चात उस त्रिशूल का कोप क्रूरक के साथियों पर बरसा। आई, बचाओ!
और तबाही मचाने के पश्चात वह त्रिशूल पुनः छोटा होकर वापस राजा प्रताप सिंह के पास पहुंच गया। सेनापति व्योम ने आगे बढ़कर राजकुमारी कंचन लता को बंधन मुक्त किया। बंधन मुक्त होते ही, पिताजी, मेरी बच्ची तो ठीक तो है ना? ईश्वर तुम्हें सदा प्रसन्न रखे। अब तुम्हें किसी बात का डर नहीं है महाबली। पापी को उसके कर्मों की सजा मिल चुकी है। और तभी धर्मगुरु की निगाहें एक कोने में खड़े क्रूरक के पुत्र वीर बलि पर पड़ी, जिसकी आंखों में उस समय आंसू थे। उसे देखते ही धर्मगुरु कह उठे, हड्डियों के सिंहासन का उत्तराधिकारी मुझे मिल गया है। तत्पश्चात वीर बलि के मस्तक पर स्वयं प्रताप सिंह ने राज तिलक किया। उसे हड्डियों के सिंहासन पर आसीन किया गया। राक्षस राज वीर बलि जिंदाबाद। सबसे विदा लेकर प्रताप सिंह अपनी बेटी के साथ वापस अपने राज्य की ओर चल दिया। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं rajcomics के किसी अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।